हाई एवरिवन आप सब का फीट से मेरे एक नए वीडियो पर स्वागत है आई होप आप सब अच्छे होंगो तो जैसे कि आप सब देख भी सकते होंगो स्क्रीन में क्या Facebook ने आपका भी एकाउंट को your account has been disabled में फंसा दिया है और यहाँ पर आजा रहा है विजिट इंस्टाग्राम फेल्प सेंटर ओके यहाँ पर तो ऐसे ही मतलब बता दे रहा है बट आपका इंस्टाग्राम तो मस्ता चल रहोगा गाईज बट आपका Facebook disabled हो गया है क्यों disabled हुआ है यहाँ पर आपको पूरा explain कर दिया Facebook ओके तो मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूं क्यों disabled हुआ है अपने पोस्ट यह फिर कमेंट कर दिया होंगे ऐसा जो कि Facebook guidelines के खिलाप हो गया इसलिए आपका account disabled हो गया है और कभी-कभी कोई बंदा आपके account को hack करने की कोसिज करता है तब जाकि आपको ऐसा problem आ जाता है और ट्रिक को बताने से पहले मैं आप सबको पहले क्लियर कर देता हूं जो भी मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है और मेरे identity को confirm करना है ओके तो सबसे पहले हम लोग identity को confirm करेंगे तो हमको सबसे पहले भी या ब्राउजर में अपने account को login कर लेना है ओके भी या ब्राउजर में ही करना है तब जाकि ये ट्रिक आपके में work करेगा login करने के बाद आपको एक new tab open कर लेना है मैं फटा फट्रिक को बता देता हूँ new tab open करने के बाद आपको ये plus का icon दीखेगा उस पर आपको click कर देना है click करने के बाद यहाँ पर आपको search बार में आपको type करना है confirm your identity facebook ओके इतना आपको type कर देना है हमको सबसे पहले identity confirm करना बहुत ही जरूरी है guys okay तो जैसे ही हम confirm your identity search करेंगे तो first link हमको मिल जाएगा उस पर आपको सीधे सीधे click कर देना है click करने के बाद यहाँ पर उसी documents को यहाँ पर देना है जो की name और date of birth से मेच हो मैं आप सब पहले ही clear कर देता हूँ अगर आप सभी को date of birth पता होगा तो okay तो मैंने ID card को मतलब make कर वाया था इस बंदे को मतलब date of birth पता था इसलिए okay तो जैसे कि मैंने यहाँ पर ID card को दे दिया है document देने के बाद आपको send पर click कर देना है जैसे ही आप send पर click करोगे तो यह तो submit हो जागे जैसे कि आप सब देख भी सकते होंगे hi how can we help you हमारा identity Facebook team क के बास पहुंच गया है यह तो हुआ हमारा पहला step okay हमको second step यह करना है फिर से हमको new tab open कर लेना है new tab open करने के बाद यहाँ पर हमको type करना है report a login issue facebook आपको type कर देने type करने के बाद आपको search कर देना है तो यहाँ पर report and issue with home page और new feed facebook करके एक link मिलेगा इस पर आपको click कर देना है सही है जैसे ही आप click करोगे फिर आपको इस प्रकार से option आ जागे जैसे कि आप सब देख भी करते हूं कि subject description of the issue और यहां पर एक screenshot बोल रहा है ओके तो आप लोगों को क्या क्या यहां पर भरना है मैं अभी आप सब को पूरा explain करने वाला हूं तो जो भी लोग रहेगा उस पर फिर से हमको चले जाना चले जाने के बाद हमको यहां से पूरा copy कर लेना ओके गाईज योर से लेकर पूरा help center तक आपको copy कर लेना copy करने के बाद आपको description of the issue page पर हमको चले जाना है ओके जैसे ही आप आओगे तो यहां पर subject में आपको type करना है my account has been disabled ओके इतना type करने के बाद जितना भी हमने copy किया था help center तक उतना हमको यहां से पूरा paste कर देना है ओके याद रहे गाईज यह एकदम working trick है genuine trick है इस trick से account जरूर ही unlock हो पाएगा ओके तो इतना करने के बाद आपको यहां पर थोड़ा सा मतलब नीचे आ जाना है थोड़ा पहले तो help center के बाद यहां पर dot link देना है इस ओके dot करने के बाद यहां पर आपको type कर देना होगा please solve it ok please solve it इतना type करने के बाद फिर यहां पर screenshot में आपको क्या देना है फिर से हमको वही page पर चले जाना है चले जाने के बाद यह जो इसका एक screenshot ले ले लेना है ok उम्मीद करता मेरी बाद आपको समझ में आ रहे हूगी स्क्रीन सोट लेने के बाद हमको उसी पेज पर हमको आ जाना है जो भी हमने स्क्रीन सोट लिया था उसको इहां पर दे देना हौच्के कि हमारा Facebook account record हो पाएगा वर्णर नहीं होगा मैं आप सबको पहले ही clear कर देता हूं तो हमको सभी जगह से log out कर देना है तो मैं भी अभी log out कर दे रहा हूं आपको भी log out कर देना है मैंने यहां से log out कर दिया है तो आपको 5 day wait कर लेना 5 day के बाद आपको Facebook app में login कर लेना है